सब्सक्राइब दोस्तों स्वागता चैनल पर मैं हूँ बावर रामदास और मेरे साथ है बाई अवनीश पीएंट शर्मा जी केजरिवाल मामलों के विश्य शग्ये सर यह क्या है मैंने सुना ट्विटर पर लोग जस्टिस खन्ना को मतलब एकदम ट्रेंड करा दिये है जी बाबाजी आपको बहुत बहुत नमस्कार प्रडाम और आपके सबी दर्शकों को भी नमस्कार आप कुछ कहना चारहे है जी जी सर यह कितनी अच्छी बात है कि इस देश में नैपालिका की इज़्जत कितनी बढ़ी है कि उसके एक मिलाड जो है इस समय जन मीडिया मंच ट्विटर क्या है सर पब्लिक का मंच है पब्लिक की मीडिया है वो न कोई अस्थापित मीडिया है न कोई मैनेजड मीडिया है वहाँ पर ट्रेंड कर रहे हैं यह लोगों की महबबत लेकिन ट्रेंड क्यों कर रहे हैं जस्टिस खन्ना ही वो नियाधीश हैं जिन्हों ने अर्विंद केजरिवाल को तिहार से बाहर निकाला सर इससे पहले कि मैं ये बात शुरू करो मुझे हसी आती है इस देश की अस्थापित मेडिया पर कि उनके नियूज रूमों में टैलेंट किया क्या अस्तर हो गया है अर्विंद केजरिवाल जिस दिन से तिहार से निकले हैं जस्टिस खन्ना के आर्डर के बाद ये कहा जा रहा है कि साब उनको इंटरिम बेल मिली है यानि अंतरिम जमानत मिली चाहे मीडिया हो चाहे लिखने वाले हो चाहे बोलने वाले हो चाहे इकोसिस्टम हो सब के सब ये कह रहा है कि साब इंटरिम बेल मिली है सर टेकनिकली यह बहुत बड़ा जूट बोला जा रहा है मीडिया दोरा और उसको लेके सारे लोग उड़ रहा हैं कि अर्विंद केजरिवाल को किसी तरह की कोई बेल मिली है सर रेगुलर और इंटरिम ये दोनों तरह की बेल तभी दी जा सकती है जब उसमें जो भी बेल मांग रहा है वो कोई application मूब करे क्या अर्विंद केजरिवाल ने अपनी बेल रेगुलर बेल या इंटरिम बेल के लिए कोई application अपने वकील के जरिए सिंगवी के जरिए मूब कराया नहीं कराया उनका एक ही रिट है जिस पर मुकदमा लड़ रहा है सिंगवी और उस पर उन्होंने इडी के उस पूरे शराब घोटाले वाला जो केस है उसको रद करने की रिट है सर केजरिवाल ने कोई जमानत मांगी ही नहीं कभी ना रेगुलर मांगी और ना इंटरिम मांगी दूसरा चीज सर इस देश के नयाएक इतिहास का एक सच और है मैं रुक रहा हूं मैं रुक रहा हूं सर इस देश के नयाएक सच टेकनिकल चीज है मैं उसको बता दूं जरा कि स्वता सज्ञान लेकर कभी भी कोई बेल नहीं दी जा सकती हां पेरोल दिया जा सकता है स्वता सज्ञान अगर नयाएधीश लें कि हाँ इस विचाराधिन कैदी के साथ यह दिक्कत है इसकी मा का द्यांत हो गया इसका फलाने हो गया इसका डेकाने हो गया है और अगर माली यह इस कंडिशन में ना हो कि वह बेल एप्लिकेशन मूब कर पाए तो स्वता सज्ञान लेके स्पेशल कंडिशन में पेरोल दिया जा सकता है तो आरविन केजरवाल पेरोल पर यहां हुए हैं दो जिन तक के लिए कोई इंटरिम बेल या रिवलर बेल उनको नहीं मिली है जी आप कुछ गया वो तो शुरू से डेवन से वह इस बात से कोट में लड़ रहे हैं कि उसने पूछा आपने बेल अपलाई क्यों नहीं किया बोले सर हमारी गिरफ्तारी ही अवैद है तो वो अपनी गिरफ्तारी की वैधता पे लड़ रहे हैं बोले हमारी गिरफ्तारी है इसलिए हमको छोड़ा जाए ना कि हम सर बिलकुल सर बिलकुल उनके वकील इस बात के ल इसके लिए लड़ रहे हैं उनके वकी तो यहां पर यह कहना बहुत ही गलत है इसलिए मैंने कहा कि इस देश की अस्तापित मीडिया और तमाम लिखने पढ़ने बोलने वाले लोगों पर मुझे हंसी आती है शर्म भी आती है कि क्या अस्तर हो गया है जहां पर एक पेरोल को इ एक विचारा धीन कैदी इनको पेरोल दिया जा रहा है क्योंकि ये एक पार्टी के स्टार परचारक है और इनको देश में चुनाओ चला है पांच साल में एक बार चुनाओ आता है ये भी मतलब घजब स्वता सग्यान है सर कि पांच साल में एक ही बार चुनाओ आता है इस कैबिनेट की Meeting नहीं लेंगे बिरेकरेट या अधिकारियों की कोई बीटिंग नहीं लेंगे किसी सरकारी कागच में दस्धकत कहां करेंगे जो आदमी बिना विभातमुक्रति का मुख्यelt मंत्रियों वो दस्धकत कहां करता है वो इतने शातिर आदम हैं को उन्होंने उसकी बेवस्ता पहले से कर रखी है तो दस्खत नहीं करेंगे उसके अलावां जो शर्त और थी यह जो केस चल लहा है जिस मामले में गिरफतार है यानि शराब घोटाले के मामले में कोई भी सारुजनिक बयान नहीं देंगे आइदर प्रेस कांफरेंस में या किसी राजनितिक रै भी जा चुकी है उन्हीं सुप्रिम कोट के हाँ जा चुकी है यह कहते हुए कि सर इन्हों ने आपकी शर्तों का उलंगन किया है और उलंगन किस बात पर किया है तब क्या मामला था हलाकि उस दिन अजिस्टियों खन्ना ट्रेंडर नहीं हुए थे उन्होंने कहा कि साथ यह लगातार शराब घोटाले और इस तरह के विश्यों पर पब्लिक रैलियों में बोल ला है लेकिन ये घुमा के बोलते थे आज सर जब इनका तोता जिसमें इनकी जान बसी हुई है और एक यहाँ पर आगे बढ़ने से पहले अगर मौका दे तो आदा मिनिट की एक एक factual चीज जो इतना बड़ा फ्रॉट खिला जा रहा है इस देश में अस्थापित मीडिया क्या बता रही है जबसे बिभव गिरफतार हुआ है स्वातिमालिवाल को जिसने पीटा है जिस पर आरूप है जो अब प्लिस कस्टिडी में है यही बोला जा रहा है ना कि वो अर्विन केजरिवाल का पीए है सर, इस देश की अस्थापित मीडिये का कालर पकड़के यह पूछा जाना चाहिए कि इतनी तथ्यात्मक गलत बात क्यों बताय जा रही है बिभाव अर्विन केजरिवाल का कोई PA या PS नहीं है दिल्ली जल निगम बोर्ड के गोटाले में प्रवर्तन निदेशाले यानि विजलेंस डिपार्टमेंट आफ डेली ने इसकी नियुक्ति को अवैद बताते हुए इसको पहले ही बरखास्त कर दिया है ये कोई PA और कोई PS नहीं है तो ये भी एक जूट फैलाया जा रहा है और अजीब सा है कि लोग हम और करते नहीं इस्टेब्लिश मीडिया में एक तरफ पेरोल को इंटरिम बेल कहा जा रहा है और ये बरखास्त PA जो कभी PA ही नहीं उसको अरविन केजरिवाल का PA कहा जा रहा हाला कि इस मामले में अगर वो बरखास्त PA है और तब उसका एकसेस इतना ज़्यादे है तो ये दूसरे तरह का प्रश्न है आज उन्होंने सर जब विभो के लिए सड़क पर उतरे इतने सारे साथी अरविन केजरिवाल के गिरफतार हुए कभी अरविन केजरिवाल सड़क पर उतरे नहीं उतरे कि यह जाएंगे भारती जंता पाटी के ओफिस वहां घेराओ करेंगे उसके पहले भाषन देते हैं स्वाती मालिवाल पर लखनों में माईक इधर से उदर खिसकाते हैं लेकिन भाषन माईक देखते हैं इनका मुझ खुलता है उन्होंने भाषन दिया और इस भाषन में आज कि कहां है पैसे अगर घोटाला कोई हुआ है तो पैसे तो बताओ पासवर्ड नहीं बताओगे बिटकोईन्स के और स्मार्ट गेम खेल लाओ पैसे तो बताओ कहां मिले हैं क्या सर्थ शराब घोटाले पर पेरोल देते हुए जिस खन्ना जी की बेंच ने ये शर्त कि ट्रेटर पर इस देश के मिलाट सबसे बड़ी नया के मंदिर के वो जो अपने आपको भगवान से वी उपर समझते हैं वो ट्रेंड हो रहे हैं किसी यश के लिए नहीं आप यश के लिए ट्रेंड हो रहे हैं अब कहा है उनका स्वतासज्यान सर क्या मिलाड की यह जमिदारी नहीं बनती इस देश के 140 करोन लोगों के प्रति जिस एक विचारा धिन कैदी को उन्होंने छोड़ दिया है पेरोल पर स्वतासज्यान लेके न जाने किन वजहों से अगर वो उनहीं की लगाई शर्तों का उल कि पातिशी मार लेना सौरव भारतवाज और राघव चड़ा को भी जेल जाना पड़ेगा उनको भी जेल में डाल दिया जाएगा आपको नहीं लगता कि यह इन तीनों यह नटवर लाल जो है इन तीनों को इनफेक्ट सरयाम धमकी दे रहा है कि बेटा सही से रहो काईदे में रहोगे नहीं तो जेल तुमको भी जाना है सर मैंने एक डाकुमेंटरी देखी थी मुझे उस डकैत का नाम नहीं याद आ रहा है जिसकी दो तीन बीबियां लड़कियों का बड़ा मलब औरतों का बड़ा शौकीन था वो चंबल के इलाके में अपारंगर के ले जाता था और वहां पर रखता था अपने साथ मुझे नाम नहीं याद आ रहा है नियर्बै नेर्बै रूबध नियर्बै नियरुत नेरभध नियरवय स्थिती जो चंबल गिरों में देखी गई है जनी गई यहीм extraordinarily दिल्ली की राजनीत में अर्विन केज्रिवाल लेंपार्टी करतीए सर मुझे एक चीज बताये अर्विंद केजरिवाल का शीष महल घटना अस्थल है और ये कोई राजनेतिक मुकदमा नहीं है सर्थ नहीं है कोई financial मुकदमा है ये IPC का criminal case है गंभीर धारा हैं एक महिला के शील हरण का एक महिला के चीर हरण का शलील इशारे करने का मारने पीटने का ये सारा ये criminal offenses कहा हुआ है किस प्रेमाइस में शीष महल में जो मुक्हमंत्री का बंगला है और ये बताया जा रहा है स्वाती मालिवाल ने भी ये कहा है ये तो वेर अबाउट से पता लग जाएग का कि अर्विन केजिरवाल अपनी पत्नी सुनीता के साथ उसमें उसी शीष महल में मौझूद थे आखिर तभी तो मिलने गई थी जो ये कहा जा रहा है कि साहब वहां वेट कराया जा रहा था कि थोड़ा सा वेट कर लेजिए और ये वेट नहीं किया जो विभाव ने का सर अगर एक महिला राजसवा सांसत के साथ मारपीट और सारा कुछ कर रहा है क्या ये आपराधिक शड़यंत्र यानी IPC की धारा 120B के तहट अर्विन केजिरवाल उनकी पत्नी पर केस नहीं बनता है इस पर सोता सग्यान दूसरा सोता सग्यान एक और लिया जाना चाहिए कि ज आपको फिर स्वता सग्यान नहीं लेना चाहिए कब लेंगे आप स्वता सग्यान यही कुल कारण है सर कि इस देश में आज जो जन मीडिया है ट्विटर हो फेस्बूक हो वहाँ पर निंदा कर रहे हैं सर लोग नहीं रुकेंगे निया धीशों को अपनी जत खुद बचानी होगी एक ही सवाल इस समय लोग ट्विटर पर पूछ रहे हैं जस्टिस खन्ना को संबोधित करते हो जस्टिस खन्ना इसी लिए ट्रेंड है कि आपका स्वता सग्यान कहा गया भई शराब गोटाले पर वादमी बोल ला है आपन दिया है दो तीन जेगा है उसने बोला है उन्होंने ये बोला है कि आप अगर हमारी पार्टी को या इंडी गटवंदन को सरकार में वापस नहीं लाओगे तो दो जून को मुझे जेल चले जाना पड़ेगा मैं पूछना चाता हूँ उस देश की सर्वच नयपालिका से कि आपने जिसको पेरोल दिया है वो पेरोल पर रिहा हुआ बाहर हुआ विचारा धीन कैदी आपको ही चैलेंज कर रहा है क्या अर्विंद केजरिवाल के कहने के अनुसार अगर इंडी सरकार की इंडी सरकार आ जाती है नरे दिरवोधी की सरकार चली जाती है तो केवल सरकार आज आने की वज़े से सुप्रीम कोट के जज की हैसियत नहीं रह जाएगी कि अरविन केज रिवाल को दो जून के तिहाड में जाना पड़े क्या कहना चाहते हैं अर्विन केज रिवाल समझ रहे हैं सारा भी यह गंभीरता उस व्यक्ति ने सीधे सीधे इस देश के सुप्रिम कोट को चैलेंज किया कि अगर सरकार बदल दो तो हम तुम्हें तुम्हें तुम्हारी आउकाद दिखा देंगे और तुम कितना भी बुला तेरा जाओगे दो जून को हम नहीं आएंगे हम जेल से बाहर रहेंगे इसी बयान के तुरंत बाद सॉलिसीटर जनरल सुप्रिम कोट पहुंचे और मुझे कहते हुए अफसोस है कि सुप्रिम कोट ने सर जुका के नीचे बेंच ने यह कहा कि ठीक है ठीक है ठीक है कि नयाइपालिका को अपनी इज़द बचानी पड़ेगी क्योंकि अब यह सोशल मीडिया का दौर है आज ट्विटर बोल ला है ना मुझे उमीद है कि मिस्टर खन्ना या उनका कोई स्टाफ या उनके घर वाले उनके बच्चे है चलाते होंगे ट्विटर सोशल मीडिया पर एक टिपड़ी हो जाती है तो बड़ा खल जाता है कि जस्टिस तक बोल पड़ते हैं लेकिन अगर आपके फैसलों का आपके दिये गए निरणों का ये हाल कोई विचारा धिन कैदी करेगा तो ये देश अप पूछेगा सर और ये बहुत ही अफसोस की ब और ये अपील करनी चाहिए जिस तरह से उन्होंने पहले अपील किया कि दो जून का हम वापस नहीं जाएंगे अगर जीता दोगे तो सरकार बदल गई तो उसी तरह कल भी उनको जाना चाहिए और ये भाशन का फूटेज लेके जाना चाहिए यहां असपस रूप से स्रिस खरना से यह सवाल पूछ रहा है अच्छा आज की खबरों में यह भी है कि पुलिस दिल्ली पुलिस आई थी और उन्होंने मौका एवारदात मौका एवारदात का मौइना किया वहां से फॉरंसिक एविडेंस इकठा किया और मुल्जिम मौल्जिम का जब फोन जब तकिया गया तो उसको फॉर्मेट कर दिया गया था अर्था सारा डाटा उसमें से उसमें जितने भी प्रूफ थे तब पुला दिये गए मौतब साक्ष जिसे कहते हैं एविडेंस जो है उसको नश्ट कर दिया गया नंबर नंबर तू मौका एवारदात अर्था सी हैल अर्था स्यम हाउस के तमाम सी सी टीवी जो फुटेश थी उसको भी डिलीट कर दिया गया है तो सबूत नश्ट करने के जुर्म में एजरिवाल और उनकी बीवी लपेटे में नहीं आएंगे क्या सर मैंने पहले ही कहा यह घर किसका है सर जब मैंने कहा एक सो बीस भी आपराधिक शडेंत्र रचने यानि में किंग पिन यह शराब घोटाले में भी किंग पिन है और यह जो हिंसक वारदात हुई है जो पिट कि किंग पिन है इसलिए मैंने कहा कि 120 भी कर्मिनल अफेंस में इनके उपर उनकी पत्नी के उपर भी केस होना चाहिए और आपको एक चीज़ बताऊ सर विबाव कुमार का फोन कहां फार्मेट हुआ है मॉंबई में मॉंबई में फार्मेट हुआ जहां पर अर्विन केजरिवाल भी थे फोन फार्मेट क्यों हुआ सर उसकी एक बज़ा है आपने ध्यान दिया होगा कि छोटी छोटी दो वीडियो क्लिप अर्विन केजरिवाल एंड पार्टी ने धीरे से अस्थापित मीडिया की तरफ और ये साबित करने का प्रयास किया गया कि स्वाती मालिवाल बेलकुल ठेक ठाक थी उनके साथ कोई ऐसी गड़बर नहीं हूई थी उनकी चाल धाल सब ठीक थी बलकि वीडियो में ये दिखाने तक का प्रयास किया 50 सेकेंड का वो वीडियो जो कट छोटा सा आया था कि उसने मारपीट पूरी कर ली और ड्रेंग डूम में कोई CCTV नहीं है, ठीक है, ड्रेंग डूम में CCTV नहीं है, किसी के ड्रेंग डूम में नहीं होता है, ठीक है, उसमें कोई आपती नहीं है, किसी के बेटरूम में CCTV हो, ऐसी कोई डिमांड नहीं कर सकता, किसी के बातरूम में हो CCTV प्रफिस में होता है बरांदे में होता है गेट में होता है लोबी में होता है स्वाती मालीवाल ने खुद सोशल मीडिया एक्स प्लेटफॉर्म पर यह लिग के बताया है जब उसने मेरे साथ मारपीट कर ली और सब कुछ कर लिया और मैंने कहा कि मैं 112 PCR कॉल करने जा रही हूं और मैं कर चुकी थी और पुलिस आने वाले थी तब वो बाहर गया और सिकूर्टी गार्ड्स को वापस बुला के ले आया और खुद वीडियो बनाने लगा और वो वीडियो लंबा था जिसमें बहुत कुछ ऐसा रिकार्ड हुआ लेकिन डेलिबरेटली केवल 50 सेकंड की क्लिप जहां पर मैं दोशी शाबित हो जाओ और एक नरेटिव गढ़ा जा सके वो उसने जारी कर दिया फोन इसलिए फार्मेट हुआ पूरा वीडियो मिल जाता उसमे क्योंकि अर्विन केजरेवाल के ट्राइंग रूम में CCTV कैमरा नहीं है मुझे बताएं वैसे यह जो इस गिरोह में इस गैंग में जगड़ा मारपिट हुआ किसलिए क्या सिर्फ राज्यसभा की सीट के पीछे हुआ या और भी सर एक चीज़ बताओ आपको यह कॉंस्परेसी थियोरी कई तरह की थियोरियां चल लए है एक राज्यसभा सीट वाले की अभिसेख मनु सिंगवी को पर इसलिए यह चल पड़ा है कि वो किस किस तरीके से महिला जजज बनवाते थे क्या लेकर क्या देकर महिला जजज बनवाते थे तो इसलिए उनके बारे में यह थियोरी भी चल पड़ी किसाब उन्होंने अर्विन केजरिवाल से कहा कि हम तो ही माचल से हमारा गड़बड हो गया आप तुम को वहां पहुंचाओ लेकिन सर एक चीज और बताओं आपको आप यह बताईए स्वाती मालिवाल एक महिने के बाद आई और गई अर्विन केजरिवाल के पास और पिट गई आप F.I.R की एक लाइन घ्यान दीजे जो हिंदी में लिखा है कि तुम कैसे नहीं मेरा कहा मानोगी यह ऐसा क्या था जो विभोकुमार कह रहा था और स्वाती मालिवाल नहीं मान रही थी यह सवाल पूछा जाना है चाहिए कि नहीं पूछा जाना है चाहिए F.I.R में लिखा ऐसे F.I.R पब्लिक है पड़े कोई ऐसी कौन सी बात थी जो विभोकुमार मनवाना चाह रहा था स्वाती मालिवाल से और यह कह रहा था कि तू मेरी बात नहीं मानेगी तो मैं तेरी या कर दूँगा वा कर दूँगा एग्जेक्ट्ली मुझे नहीं आदे इसलिए मैं कोट नहीं कर रहा हुँ सर यह सिर्फ राजसभा सांसदी वाला मामला नहीं है चुकि हमारे पास कोई ऐसा अधार नहीं है तो हम फिवरी ही बता रहे हैं एक डॉट्स को जोड़िये सर एक महिने के बाद यह तुरंत आई और इसकी पिटाई कांड के तुरंत बाद चड़ा आ गया चड़ा के बारे में सब जानते है कि यह मैनेज करता है सारे पैसे एक त्योरी यह है कि सारा पैसा अरविंद केजिरवाल ने बिटकॉइन में लगा रखा है बिटकॉइन के रूप में रखा हुआ है इसलिए फोन के पासवर्ट नहीं बताय जा रहा है और सर जिस तरीके से आज अरविंद केजिरवाल ने कहा कि पैसा कहा है यह बार-बार कहता है यह वक्ति कि अगर शराब घोटाला हुआ है उसमें पैसे खाए हैं तो पैसा कहा है इस व्यक्ति को अपने शातिरपने पर अपने गिरों के शातिर पने पर इतना भरोसा है कि Bitcoin तो तुम नहीं निकाल पाओगे, पैसा एक नहीं निकाल पाओगे, लेकिन Money Trail तो मिलती है सर, Bitcoin लगा के तो नहीं create होता ना सर, Money का transaction होता है तब नो वो convert होता है सर, और ED enforcement direct rate जो है, वो Money Trail ही पकड़ता है, वो उसने कि दूसरा अब आजाते हैं विवा कुमार पर विवा कुमार को सर पांच दिन की पुलिस रिमांड है अभी एक राद के वल वी की बीती है इसमें शाम हो गई है सर ने ने सर पुलिस रिमांड है कि जुडिशियल कस्टडी और है कि न्याई खिरासत नहीं है न्याई खिरासत में क्या होता है उसको जेल बेज दिया जाता है और पुलिस वहीं जाके पूछताच करती है यहाँ पर वो विवा कुमार संबंदित थाने के लॉक अप में है पांच दिन के लिए कल रात में कोट ने उसको लॉक अप में रखने का आदेश दिया है यानि इसको जो है पुलिस रिमांड मिली है अभी एक रात बीती है सर और एक रात का परड़ाम देख लीजे क्या हुआ है आज पुलिस गई है CDR जब्त करके ले आई है CDR जब्त करने के बाद आपको पालू है कि साइबर एक्सपर्ट जो है उसको बकाइदे सील किया है दिली पुलिस ने भेज दिया है लैब में तो ये ऐसा मामला होता है सर कि महिला का बयान और कोई एक साक्ष एक बात अगर मैच कर गई तो सजा के लिए परयाप्त होती है यहां पर क्या-क्या पहले ही मैच हो चुका है यहां एम्स में कराया गया मेडिकल मैच हो चुका है स्वाती मालिवाल ने जो जो अपने एफ आई आर में लिखवाया है कि मुझे इन इन शरीर के अस्थानों पर बहुत तेज चोटें आई मेडिकल हुआ उस मेडिकल में वह सारी चोटों का डिटेल निकल आया है वह चोटे है यानि अभी चार दिन की वांड बागी है पुलिस इसमें और क्या-क्या साख्र इकठा करेगी इकठा करेगी ये तो दूर की बात है यह सब एडिशन है फिलहाल विभाव कुमार को जिन धाराओं में बंद किया गया है उन धाराओं में सजा देने के लिए इतना सबूत already एकठा हो चुका है सजा परियाप्त है और यही वज़ा है कि अर्विंद केजरवाल सडक पर है अर्विंद केजरवाल यह जानते हैं कि चार रातें और पुलिस रिमांड की होती है और दिल्ली पुलिस के रिमांड सर और किसी पुलिस के रिमांड बड़ी आनंद दायक होती है सर बहुत आनंद दायक होती है जुडिशल कस्टडी और पुलिस रिमांड और एक चीज और ED की कस्टडी और ठेट पुलिस की कस्टडी गजब का फरक होता है सर ED और CBI जरा शरीफ लोग होते हैं सर तरीके से बात करते हैं एक अच्छे कमरे में रखते हैं ED के पास लाकप नहीं होता CBI के पास कोई लाकप नहीं होता उनके पास कुछ कमरे होते हैं में जोती है कुर्स ही होती है सर लाकप तो बहुत सारे दर्शक जानते हैं आउच वाली पूस्ताश लोगों ने देखा है फिल्मों में ही सही देखा होगा तो एक रात में उसने इतना बकरा है चार रातें और ह जानते हैं कि बड़ा नाजुक सा लड़ूडा है मेरे सारी चावियां उसके पास हैं कहीं राज न खुल जाए क्योंकि सर स्वाती मालिवाल का एक्स बता चुका है कि वो बजबजाता हुआ गटर है शीश महल एक और फांडर फांडिंग मेंबर महिला आम आदमी पार्टी की उसने भी पताया है और उसने ये कहा उसमहिला ने कि मैं उन शब्दों का प्रयोग नहीं कर सकती कि वो किस तरह का आड़्डा है सर राजसभा वाली थियोरी इसको भी चला जा सकता है मैंने कहूंगा रोकना लेकिन ये कुल माल का बटवारा और जो लस्ट है पॉलिटेक्स में जो इनका इनकी राजनीत का चाल चरित्र और चहरा है उसके जितने एलिमेंट हो सकते हैं सर वो सब इन्वाल्ब हैं और विभव कुमार इन सारी चीजों को रिकार्ड करने वाला एक ऐसी डायरी है जिसमें सब के कच्चे चिठे अर्विन केजरिवाल तक के उसके पास ह हैं एक एक चीज है इसलिए अर्विन केजरिवाल अब तक अपने तमाम साथियों के जेल यात्रा पर नहीं सड़क पर उत्रे विभव कुमार के जेल जाने पर वो सड़क है मुझे यह बताई है हम लोग बड़ा शकून अप्शकून शुब अशुब का बड़ा विचार करते हैं यह शीष महल अशुब तो नहीं हो गया है सड़जी के लिए सर आपकी बात से मैं सहमत हो रहा हूं अब तो यह लग रहा है अरविंद्र केज रिवाल के लिए तिहाड की वो सेल ज्यादा शुबती यह यह शुब हो गई है सर वहां वो पूडstag क्षा रहे थे मिठाई खा रहे थे आम खा रहे थे कितने अराम से थे बाहर निकल के क्या हुआ लेकिन सर होता क्या है ना कि दो जून को चले जाना है तो समपत्ति में बटवार जिसके बिदाई की तारीक तैं हो तो वो सारी चीजे निस्तारण करके जाएगा कि नहीं जाएगा तो यहां सर अभिशेक मनुसिंगी विको चाहरा जासभा देना हो स्वाती मालिवाल से चाहरा जासभा छेननी हो वो भी बात हो सकती है सुनीता केजरिवाल कहा है इस्टार परचारकथि रोड़ शो कर रही थी ना ज़ारकंड तक में जाकर रैली कर रही थी ना जब से अर्विन केजरिवाल बाहर आया सुनीता केजरिवाल का कोई public appearance कहीं दिखी है सर कंदा से कंदाल मिला के जैल से बाहर निकल के यहां पंजाब में एक और चर्चा चल रही है मैं आपको बता दूँ पंजाब में ऐसा बता है कि जब भी कोई बड़ा बिजनिसमेन राजनेता विदेश की धरती पर डेड़ दो महिना तीन महिना चार महिना अगर टिक जाए इसका मतलब इन्वेस्टमेंट कर रहा है ये माना जाता है क्योंकि पंजाबी दीजमें रहां है यहां तो बच्चा बच्चा विदेश के शुब एक और पंजाब के मुक्षमंत्री मुख मंत्री यह कि अपने दराफू जी भी अक्षर चले जाते हैं विदेश्न कर चाहिए Колे मैने अग्यातवास में बिताकिक आते हैं श्वाति माली वाल भी बिताकिया है है रागव चढधा भी बिता क्या है है इस अब कहें माल खपा रहे हैं इस बात का जगड़ा नहीं हो रहा है सर के सरदार के कि इंकाउंटर का जब समय आ जाता है तो गिरोव में कोई राइफल लेके भागता है को चार्च लेके भागता है कोई कुछ नहीं मिला तो दस किलो Hmoth क कनक्तर वह लेकर भाग जाता हुआ यह भी हो सकता है। कि अप जो बात कह रहे है रहे हैं जिसका जिस है कि ये सारे मिलके एक साथ माल को ठिकाने लगा रहे हैं काइदे से क्योंकि वहीं सब विश्वास मुझे दिखाई देता है अर्विंद के जिर्वाल पर की बातों में जब वो कहता है कि पैसा कहा है पैसा कहा है पैसा इन्होंने अलड़ी सेटल या तो यह मिल के कर रहा है सेटल यह भी थेओर है या तो यह अलग कर रहे हैं मिल के कर रहे होते हैं वह भी जाती तो बाहर नहीं आती उसमें और यान है सर उसमें आपकाउंटम्टिंग तो हो सकती है लो है है वाई एक केस में पांच लोग हुआ है और हमने पता चला कि मेरे पास 500 करोन रुपे लूट के माल में से थे कि मैं हिसाब दे रहा हूं साड़े 300 करोन का तो डेड़ सब करोन का है मुनिफ साब यह भी हो सकता है हुक हरे तो पांच करोण तुम तुम्को जब लूटा गयया एक साथ तो बाटा गया गया जहुए जोला तु ले जाएग ज और FIR में लिखवाई उस बात से जरा इसको मैच कीजिए, जो स्वाती मालीवाल ने लिखवाया है, कि अगर तु मेरा कहना नहीं मानेगी, मेरी बात नहीं मानेगी, तो मैं तेरा या कर दूगा, वा कर दूगा, वो आगे, देश जानना चाहता है, कि वो कौन सी बात मनवाई जा रही थी, ये जिम्मेदारी स्वाती मालीवाल की है, वो बताए, कि ऐसी कौन सी बात या और बताएगे, देखे सर, 164 में जो बयान दर्ज हुआ है, मैजिस्टरेट के सामने, उसमें सब बताया होगा, वो अभी पुब्लिक डोमेन में नहीं आएगा, लेकिन सर, के भाग में और यहां मारे चार डंडे, अगर मेरे मेडिकल में यहां पर इस्ट्रेस या निली दाग या लाव दाग दिग गया और यहां दिग गया, प्रामेफिसी मैचिक, और कुई सी छोटी मुटी जगह पर नहीं हुआ है, एमस में हुआ है मेडिकल, दिली पुलिस न आई गई है तो विभाव कुमार का जेल जाना और उसका सजा होना ये तो तहां है मातरीत नहीं evidence पर क्योंकि धाराएं आपको याद है न क्या क्या लगी हुई है पांस धाराएं लगी हुई है अब उसमें इडिशन क्या करना है मारपीड थो सिद्ध हो चुका है मेडिकल से ही अब उसमें एडिशन क्या होना है जिसमें की लमबी सजा होनी है अशलील गालियां असली इशारे जो कि CCTV या किसी इसमें आएंगे इसमें जमानत का क्या प्रावदान है तुरंत लोग बल रहा है तो थाने चोड़ जाएगा बिल्कुल नहीं सर मैं आज आपके इस वीडियो पर गारेंटी देता हूं लोग लीगल चीजों का जरा अध्यान करें मैंने आपी के साथ बातचीत करते हुए एक वीडियो में बता सरकार आएं महिलाओं के लिए बनाई गई धारों प्याओं और सर एक चीज आपको बताओं प्रारब्द कह लीजिए सर इसको निर्भया कांड के चूरन बेचके निर्भया कांड को भजा के उस पर राजनीतिक गोटियां सेखके ही ये अर्विन केजरिवाल ने अपना रा कानूनों को बहुत कड़ा किया गया यह सबको पता है आज उन्हीं कड़े कानूनों के दायरे में विवकुमार आया हुआ है जब मैं यह कह रहा हूं कि कोई महिला का बयान कि इसने मुझे इस व्यक्ति ने मेरे लिए अश्लील ये बातें कहीं और साथ में उसका मेडिकल से मिलान या अपने आप में परयापत है उस व्यक्ति को सजा देने के लिए क्योंकि कानून ने कड़े इस बदलाव के बाद एक नेचुरल लीगल एज महिला शिकायत करता को मिल चुका है तो अब उसमें एडिसन सिर्फ इस बात का होना है कि और कड़ी सजा इसको कैसे कि क्या इसने वाकई अशिलीलता की है वो हरकतों में कहीं दिखेगा वो वीडियो से संभावित है चाती पे पेल्विक एरिया के बीच में टांगों के बीच में हमले को तो ये तो सेक्सुल अटैक मान लिया जाएगा बिलकुल सर मैं इस हीने कह रहा हूं कि इसको जमानत न पानून इतने कड़े हैं बहुत सारे लोग उसका मजाग बनाते हैं उस पर वियंगे करते हैं कि अगर महिला सिर्फ ये शिकायत कर दे कि फलाने व्यक्ति मुझे उपर से नीचे अश्लील इरादों से ताक रहा था अरेस्ट हो जाएगी सर इसलिए मैं कह रहा हूं इस बात की गंभिरता समझें लोग और इस बात की गंभिरता लोग भले न समझ रहा हूं अर्विंद केजरिवाल उनका गिरोह बहुत अच्छे से समझ रहा है इसलिए अर्विंद केजरिवाल आज सड़क पर नाच रहे हैं अपने विभाव के लिए इंतरिम बेल पैरोल या जो भी कुछ कह लिए उसके उसकी शर्तों के उलंगन के आरोप में क्या कोट इनको तुरंत वापस जिल वापस लोटने का आदेश पारित कर सकती है क्या सोतास अग्यान लेकर सर सोतास अग्यान तो लेना चाहिए लेकिन इस व्यक्ति ने पहले ही मैंने कहा कि 16 तारिक को अलेडी सॉलिसेटर जर्नल और एडी जा चुके हैं कोट यह कहते हुए कि देखे यह आदमी जो इस तरह की बाते कर रहा है उन्होंनों कहा कि नहीं नहीं ठीक है मैंने शुरू में ही कहा कि मुझे पूरी उमीद है कि आज इस व्यक्ति ने शराब भोटाले को लेकर जो बयान दिया है जो शर्तों का उलंगन किया है अपनी पेरोल के उसके खिलाफ सुप्रिम कोट में कल ही एडी को जाना चाहिए मुझे उमीद है कि ऐसा होगा और उससे भी बड़ी बात यह है कि सुप्रिम कोट को खुद स्वता सग्यान लेना चाहिए कि मेरी लगाए गई गई शर्तों पर ये पेरोलिया उसका उलंगन कर रहा है अगर स्वता सग्यान नहीं लेती है सुप्रिम कोट तो यह दुर्भागे पूर्ण है लेकिन मुझे कमसकम एडी से और सॉलिसिटर जनरल से यह पूरी उमीद है कि जिस तरीके से सोला तारिक को शर्तों के उलंगन करने के मामले को लेके यह सुप्रिम कोट के पास गये थे वैसे ही आज इस वेक्ति ने जो खुला खुला उलंगन किया है उसको लेके कल कोट जाएंगे और रही बात विभव कुमार को कोई जमानत मिलने की सर स्वाती मालिवाल के आरो प्राइमाफेसी सिद्ध हो चुके हैं कल अच्छा खासा रात में सुनने के बाद कोट ने जो पांच दिन की पुलिस रिमांड दी है पुलिस रिमांड तब दी जाती है जब पुलिस अपने प्राइमरी इन्विस्जिगेशन रिपोर्ट में सहमत कर ले अग्री कर ले नियाधीश को कि नहीं साहब जो जो ये शिकायत हुई है और ये जाच मेरे मिला है मामला सही है या कि यहां पर मोल भाव होता है यह आपने बिल्कुल सही का कि जब रिमांड मांगती है ना पुलिस तो पुलिस को अगर चार दिन की चाहिए होती है तो आठ दिन की मांगती है वो जानती कि जसाब इसमें कुछ काट कूट लेंगे यहां भी मुझे नहीं पता लेकिन निशित तोर पर अगर दस दिन की मांगने पर पांच दिन की मिल जाती है अर्विंद केजिलवाल को कितने कितने दिनों की रिमांड मिली थी कुल पंदरा दिनों की रिमांड होती है पुलिस पंदरा दिनों का रिमांड ले सकती है तुकड medical रखा है कल जस्थाहब के पास medical और FIR ये दोनों चीज़े रखी हैं कि सर देखिए इस महिला ने FIR में ये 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 यहाँ यहाँ मारने की बात लिखी है और ये MS का medical है सर इस medical में यहाँ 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 चोटे पाई गई है जस्थाहब ने दोनों को तो मिलाया बलो बाकी चीज़े तो बात में देख लो यह तो प्राइम फेशी से दोता है पांस दिर की रिमांड ले जाओ ने पर आखिर बहुत कुछ जा बई कई बार क्या होता है कि वेपन जो है क्राइम का जो वेपन है उसकी बरामतगी के लिए समय चाहिए होता है तो इसलिए तो रिमांड मांगे जाती है इसके लिए समय चाहिए होता है तो इन्हों ने जो वो डिवियार वगरा जो वो करती है सारा data delete कर दिया है उस data की recovery के लिए भी time मांग रहे होग ना sir, remand क्यों मांगे जाती है उन्होंने काया कि साथ देखी ये प्राइमाफिसी है और इस अभियुक्त से हमें अभी ये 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 और पता करना है और उन्होंने काया कि ये जाच में सयोग नहीं कर रहा है इसने अपना phone format कर दिया है और उसके बाद phone का password भी नहीं बता रहा है जाच में सयोग नहीं कर रहा है हमको crime scene पर इसको लेके जाना है तो ये सारी चीज़ें गिनाई जाती है और जज ये पूस्ता है कि इतना सब आप इसके लिए मांग रहे हैं इतना बड़ा इसको आप अपराधी बता रहे हैं कुछ हमको समझाने के लिए है तो पुलिस दिखाती है कि साथ देखे ये हमारे पास अभी शुरुआती ऐसी चीज़ है जिसे प्रतीत होता है कि ये मामला बिल्कुल सही है और इस केस में पुलि इनको और दे दीजे मुझे ये आठ चीज़ें और पता करनी है पुलिस नहीं कहा कि जो सीडियार जो हमने सीसी टीवी फूटेज मांगा था वो सीसी टीवी फूटेज हमको नहीं दिया गया है सीम हाउस से एक वो क्या कहते हूं उसको एक इस्टुमेंट कोई दिया गया प प्रयास्ट करने का प्रयास कर रहा है ये प्रैमेफेसी से दो गया ना कि फोन फॉर्मेटेट पासवर्ड नहीं दिया जा रहा है तीसरी चीज़ पुलिस ने क्या कहा है सबसे महत्पूर्ण सर विबा कुमार की गिरिफतारी कहां से हुई शिश्माल से हुई ने सर शिश्माल भूत मंगले से हुई ठीक है एक आरोपी जिसके ऊपर एक क्राइंग करने का आरोप है उसी घटना अस्तल पर वो बाद में क्या कर रहा था वो पिये भी नहीं है वो तो पिये नहीं है ना क्या कर रहा था यानि मुख्यमंत्री का कोई अफिशली स्टाफ नहीं है वो आज की डेट में एक आरोपी जो अपराद करने वाली जगह पर दुबारा क्या कर रहा था जहां से पुलिस उसको ले आ रही थी तो पुलिस ने कल मजिस्ट्रीट को ये भी कहा है सर कि ये जो बाकी गवाह वहां पर है जो सुरक्षा करनी है जो रसोईया है जो ड्राइवर है जो जो वहां पर था उसको जाके ये हड़का रहा है सबूत नस्ट कर रहा है सबूत तो केजरिवाल और भौजी केजरिवाल भी कर रही होंगी सर मैंने इसलिए शुरुआत में मैं बार-बार रिपीट कर रहा हूँ आप राधिक शड़ेंट रेक्सो बीस भी और आज नहीं कल मुझे पूरा यकीन है कि जब जांच आगे बढ़ेगी दायरा आगे बढ़ेगा तो यह केस इन दो इस केस में भी पार्टी बनेंगे अर्विन केजरिवाल और उनकी पत्री कि सर्मजा नहीं आया चैवण करोड़ रुपर आप लोग लगवा दिये सीश महल में तब मजा नहीं आया तर अब सर अब शक्नी जगा एक रखाली करवाईए अधर खाली और रही यह वहां पूजा उजक करवाईए जगत नहीं कर रहा है कि आपको आपको एलाट करा दिया जाने चाहिए मुझे लगता है कि आपके दर्शकों को आपके नहीं नीली वैगनार नीली वैगनार और दुई कमरा का मकान ही उसको शूट करेगा तर उसको शीष महल शूट और बड़ी गाड़ी नहीं शूट कर रही है आप लोग समझ ये बात को आपके समय दिया था बहुत-बहुत धन्यवाद हम लोग 20 मिनट तोच के बैटे थे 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 अगले वीडियो फिर बती आ जाए तापिक बहुत लंबा है था अगले वीडियो फिर बती आ जाए बहुत बहुत धन्यवादतर थे एए वेरि माच्ट